हलो फ्रेंट्स, वेलकम टू माई न्यू वीडियो जो की एक इंफर्मेटिव वीडियो है on पोथोस एरियल रूट्स पोथोस के जिसको most commonly हम मनी प्लांड के नाम से जानते हैं मनी प्लांड के जिसकी हर एक नोड से यहाँ आप देख सकते हैं हर एक नोड से एक रूट निकलता है और इस रूट्स को sticky रूट्स बोला जाता है इसमें से sticky material निकलता है जो की उसको wall पर या फिर किसी पेड़ के तने पर उपर climb करने में help करता है यह रूट्स इसके propagation के लिए भी use होते हैं यह यहाँ से जो रूट्स निकल रहा है आप इसको इधर से cut लगा दे इधर से cut लगा दे और सिर्फ इतना सा portion यह soil में insert कर देंगे तो इसका नया plant बन जाएगा लेकिन propagation आज इसका topic नहीं है तो इसके propagation के बारे में हम बाद में बात करेंगे vegetables की बेल में या फिर और others कहीं सारी बेल होती है जिसमें ऐसे features होते हैं कि उसके आगे की तीन पतिया thread like structure में develop होती है और वो किसी support को पकड़ के उपर climb करती है और कहीं बेलों में अलग-अलग features होते हैं उनको उपर चड़ने में climb करने के लिए लेकिन particular money plant में ये sticky roots होते हैं कि जो sticky material के सहारे बीवाल पे या फिर किसी भी surface पे stick हो जाते हैं चिपक जाते हैं और उसको उपर climb करने के लिए help करते हैं मैं आपको मेरे back yard में एक money plant ऐसे लगा हुआ है वो आपको दिखाता हूँ ये आप देख सकते हैं कैसे हैं ये roots दिवाल पे चिपकी हुई है ये बीच में छोटी छोटी roots भी उसको support कर रहे हैं बस आज के वीडियो में बस इतना ही फिर मिलते हैं next वीडियो में तब तक के लिए bye thanks for watching